हेलो फ्रेंड्स अमेरिकन टीवी शो क्वांटिको की तीन सीजन्स और अपनी हॉलिवूद डेब्यूप फिल्म बेव वाच करने के बाद एक्टरस प्रियंका चोपड़ा वापस भारत का रुप कर रही है जल्दी प्रियंका फिर एक बार वॉलिवूड फिल्मों में नजर आएंगी और शुरुवात हो रही है सलमान खास स्टारर फिल्म भारत से इसके अलावा यरितिक रोशन स्टारर फिल्म क्रिश की चौथी कड़ी में भी नजर आ सकती है विदेश में कड़ी मेहनत करके लोटी प्रियंका अब अपने हर प्रोजेक्ट का चुनाओ काफी सोस समझ के कर रही है खबर है कि क्रिश फोर के मेकर्स ने प्रियंका चोपडा से फीमेल लीड रोल के लिए संपर्क किया था प्रियंका को स्क्रिप्ट पसंद भी आई थी लेकिन वह चाती है कि उनके किरदार को रित्तिक के किरदार जित्ता शशक्त और प्रभावी बनाया जाए अपने नए प्रोजेक्ट को काफी जाच परदाल और सोच वीचार के बाद चुन रही प्रियंका के बारे में यह भी ख़बर है कि उन्होंने अली अबास जफर के फिल्म भारत के लिए 12 करोर रुपे फीस मंगी है इसके बाद प्रियंका सबसे ज्यादा फीस लेने वाली एक्ट्रिसेस के लिस्ट में दिपिका से बराबरी करते हुए टॉप पर आ जाएंगी मालूम हो कि दिपिका पाडुकोन को फिल्म पद्मावत के लिए 12 करोर रुपे में ले थे